नमस्कार, स्वागत है आपका Insaaf Ki Awaaz में। मैं हूँ अभिलाषा दुबे और आइए देखते हैं आज की ताजा खबर।
ज्ञानवापी से जुड़ी बड़ी खबर है। परिसर के अंदर सर्वे टीम को शिवलिंग मिला है। यह बात सामने आने के बाद वाराणसी कोर्ट ने डीएम को आदेश दिया कि जिस जगह शिवलिंग मिली है, उसे तत्काल रूप से सील कर दिया जाए। वहाँ पर किसी भी व्यक्ति का प्रवेश वर्जित किया जाए। कोर्ट ने डीएम, पुलिस कमिश्नर और सीआरपीएफ कमांडेंट को यह आदेश दिया है। कोर्ट ने इन अधिकारियों को जगहों को सुरक्षित रखने की व्यक्तिगत तौर पर ज़िम्मेदारी दी है। दरअसल ज्ञानवापी में सर्वे के लिए तीसरे दिन भी टीम गई थी। बताया जा रहा है कि वहाँ टीम को शिवलिंग नज़र आया। सर्वे टीम में शामिल हिंदू पक्ष के वकील हरिशंकर जैन ने तुरंत वाराणसी कोर्ट में एप्लीकेशन दी। इसमें कोर्ट को बताया गया कि वहाँ पर शिवलिंग मिला है। यहाँ बहुत ही महत्वपूर्ण साक्ष्य है। सीआरपीएफ कमांडेंट को उस जगह को सील करने का आदेश देने की मांग की गई। सीनियर डिवीज़न के जज रवि कुमार दिवाकर ने तुरंत डीएम को उस जगह को सील करने का आदेश दिया। अब आइए जानते हैं कि सर्वे के दौरान क्या क्या हुआ। डीएम कौशल राज शर्मा ने कहा कि सर्वे को लेकर किसी द्वारा किया गया कोई भी दावा उसकी व्यक्तिगत राय हो सकती है। किसी की निजी बातों पर ध्यान न दें। सूत्रों के हवालों से खबर आई कि सर्वे में शामिल एक व्यक्ति को अंदर की खबर लीक करने के आरोप में हटाया गया है। सर्वे के तीसरे दिन सीएम योगी ने खुद नज़र रखी। प्रमुख सचिव गृह अवनीश अवस्थी से उन्होंने जानकारी ली। ज्ञानवापी के गुंबद की वीडियोग्राफी हुई। इसके बनावट की हाई लेंस कैमरे से फोटोग्राफी भी की गई। कल भी इसका सर्वे किया गया था। ज्ञानवापी के 500 मीटर के दायरे में पब्लिक की एंट्री बैन रही। चारों तरफ़ से आने वाले रास्तों पर पुलिस पीएसी का पहरा रहा। सर्वे के तीसरे दिन ज्ञानवापी की सुरक्षा बढ़ा दी गई। 16 लेयर की सुरक्षा रही। बता दें कि पहले दिन 10 लेयर जबकि दूसरे दिन 12 लेयर की सुरक्षा थी। Police commissioner A Satish Ganesh survey शुरू होते ही सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लेने मौके पर पहुँचे। पैदल मार्च कर शांति की अपील की। बुद्ध पूर्णिमा और सोमवार होने के कारण बड़ी संख्या में श्रद्धालु काशी विश्वनाथ मंदिर का दर्शन करने पहुँचे हैं। काशी विश्वनाथ मंदिर में दर्शन के लिए गेट नंबर एक से श्रद्धालुओं को एंट्री दी गई। फ़िलहाल कल सिविल जज सीनियर डिवीज़न रवि कुमार दिवाकर की कोर्ट में रिपोर्ट सौंपी जाएगी। हालाँकि वकीलों का कहना है कि रिपोर्ट बनाने में समय लग सकता है। एडवोकेट कमिश्नर अजय कुमार मिश्रा ने कहा कि कमीशन की पाँच दिन की कार्यवाही की रिपोर्ट बनानी है।
खबरों में फिलहाल इतना ही। कल फिर हम हाजिर होंगे एक नए समाचार के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।